हर एक color में अपनी कोई पहचान होती है, अपनी कोई identity होती है, अपनी कोई express करने की बात होती है, तो इसी प्रकार से color coat का बहुत ज़ादा important रोल है, हमारे हर एक जगह, हर एक field में की color coat क्या दर्शाता है, फिर चाहे वो doctor का white coat हो, फिर lawyer का black coat हो, तो इनकी क्या वज़य है कि lawyer black पहने और डॉक्टर, वाइट लायल ब्लेक क्यो पहने और दॉक्तर वाइट Weather Weather का कोई खुबी दर में सफेद रंग को। सचता को प्रतीक माना जाता है, इसके अलावा यह एक यह रंग इमानदारी, पवित्रता और इश्वरत का प्रतिनी दीव भी है और डॉक्टर के प्रोफेशन में ये सारी चीजे बहुत माइने रखती है यही एक most solid reason है कि डॉक्टर या उनसे जुड़े सारे कर्मचारी सफेद कलर का कोट पहनते हैं अब हम बात करते हैं लॉयर्स के ड्रेस कोट के बारे में हमारा देश में गर्मी हो या ठंड हर मोसम में वकील और जज काला कोट ही पहनते हैं पर लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आखिर वकील काला कोट क्यों पहनते हैं तो हम आपको बताते हैं कि वकीलों के काला कोट पहने की वज़र क्या है। माना चाता है कि वकीलों के काला कोट पहने की परंपरा इंगलेंड से शुरू ही थी। 1865 में इंग्लेंड के शाही परिवार ने किंग्स चार्ल्स दृतिये के निधन पर कोट को ब्लेक पहनने का आदेश दिया था, इसके बाद कोट में ब्लेक कोट पहनने का चलन शुरू हो गया, भारतीय नियाय पालिका अंग्रेजों के सिस्टम से ही चलती है, इसलिए यहां भारत के कोट में भी वकीलों के ब्लेक कोट पहनने का रिवाज अभी तक चलता आ रहा है, यह तो थी इसकी एतिहासिक जानकरी, अब हम बात करते हैं कि काला कलर ही क्यों सेलेक्ट करा है, काला रंग को ताकत और अधिकार का प्रतीक माना जाता है, काला कोट, अनुशाशन, आत्म विश्वास का प्रतीक भी माना जाता है, काला रंग द्रश्टे हिंता का प्रतीक माना जाता है, वेसे भी यह कहा जाता है कि कानुन अंधा होता है, क्योंकि द्रश्टे हिन वेक्ती किसी के साथ पक्षपाद नहीं करता, काले कोट पहनने का मतलब है कि बिना future में बहुत ज्यादा important रखती है क्योंकि ये एक basic knowledge है जो हर किसी को पता होना बहुत जड़ा ज़रूरी है तो अगर आपको वीडियो बहुत ज्यादा important helpful रहा है knowledge base पे तो आप ये वीडियो को अपने colleagues और अपने friends के साथ भी शेयर कीजिए क्योंकि वो भी इस basic knowledge का ज्यान ले सके और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद